नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट Indian एयरफोर्स की ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट की तरफ से है और अभी हम Indian एयरफोर्स की स्ट्रेटेजिक एयरलिफ्टर प्लेटफॉर्म्स के बारे में बात करने वाले हैं। नॉर्मली इस कैटेगरी के अंदर हैवी ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट आते हैं और अभी हमारे पास इस सेगमेंट के अंदर I L seventy six और सी सेवेंटीन जैसे एयरक्राफ्ट मौजूद हैं। कुल मिलाकर अभी हमारे पास सत्रह I L seventy six aircraft मौजूद है जिनको नाइनटीन एटीज़ के दौर में इंडक्ट किया गया था और अभी इन एयरक्राफ्ट की सर्विस लाइफ एंड होने वाली है। फिर इनकी सर्विस लाइफ को एक्सटेंड करने के लिए बीच में इनको अपग्रेड करने का फैसला किया गया था और इनकी सर्विस लाइफ को बढ़ाने के लिए इनकी इंजन्स को बदलने का फैसला किया गया था और इसमें अभी modern P S ninety A seventy six engine को इंस्टॉल करने का भी फैसला किया गया था, जो कि इनकी ऑपरेशन लाइफ को एक्सटेंड कर सकता था और इनकी फर्दर अपग्रेड में हमको सफिशिएंट पावर को जनरेट करके प्रोवाइड कर सकता था। लेकिन अभी तक ये प्रोग्राम इतना आगे नहीं बढ़ पाया है। रिसेंटली कैग की तरफ से एक रिपोर्ट दिया गया था जिसमें बात बताया गया था कि रशियन या सोवियत ओरिजिन एयरक्राफ्ट्स की बात करें तो ये अपनी सर्विस लाइफ के लगभग 40 साल पूरे कर चुके हैं और अभी इनकी सर्विस अवेलेबिलिटी बस 40% के आसपास ही होवर कर रही है, जिस वजह से अभी इनको रिटायर करने का फैसला किया जा रहा है और 2035 तक इन सभी I L seventy six platforms को रिटायर करने का प्लान किया जा रहा है। अभी हमारे पास 11 सी सेवेंटीन एयरक्राफ्ट भी मौजूद हैं, लेकिन इनकी सर्विस अवेलेबिलिटी रेट 98% से 100% के बीच रहता है, जो कि बहुत ही इंप्रेसिव है। लेकिन वहीं पर अगर I L seventy six aircraft की बात करें तो इनका सर्विस बहुत ही पुअर होने की वजह से इनको सही से इस्तेमाल करना हमारे लिए संभव नहीं हो रहा है। तो अभी इनको इसी वजह से 2035 तक रिटायर करने का फैसला किया जा रहा है। लेकिन 2035 तक इनको रिटायर करने के साथ साथ हमें लगभग 20 नए स्ट्रेटेजिक एयरलिफ्टर एयरक्राफ्ट की भी जरूरत पड़ने वाली, जो कि सी सेवेंटीन जैसे एयरक्राफ्ट की कैटेगरी के एयरक्राफ्ट होने वाले हैं, जो कि फ्यूचर में हमारी हैवी लिफ्ट प्लेटफॉर्म्स के मेन एयरक्राफ्ट बनने वाले हैं। अगला अपडेट एरो इंजन की तरफ से है। आप सभी को ये बात पता होगा कि भले ही हमारा इंडिजिनस एरोस्पेस सेक्टर अभी पहले के मुकाबले काफ़ी बेहतर बन चुका है और काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है, लेकिन हमारी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो एक इंडिजिनस एरो इंजन को लेके है, क्योंकि बिना किसी इंजन के हमारे एरोस्पेस सेक्टर कभी भी सेल्फ डिपेंडेंट नहीं बन सकता है। रिसेंटली कावेरी इंजन की ड्राई वेरिएंट की सक्सेसफुल टेस्टिंग के बाद कुछ खबर सामने आया था कि इसको फर्दर इंप्रूव किया जा सकता है और इसकी रिफाइंड कोर के साथ अगर एक नई आफ्टरबर्निंग सेक्शन को ऐड किया जाता है तो ये लगभग 90 किलोटन तक की थ्रस्ट को प्रोड्यूस कर सकता है, जो कि तेजी जैसे एयरक्राफ्ट को पावर कर सकता है। इसके बाद इंडिजिनस एरो इंजन डेवलपमेंट को लेके जब डीआरडीओ के चीफ को सवाल किया गया था तो उन्होंने रिसेंटली बात बताया कि हालांकि कावेरी इंजन की ड्राई वेरिएंट को बेस करके एक नए इंजन को बनाया जा सकता है, लेकिन ये फिर भी एमका जैसे एयरक्राफ्ट को पावर करने के लिए सफिशिएंट थ्रस्ट को प्रोवाइड नहीं कर सकता है। और अभी अगर हम खुद की एक नए एरो इंजन को बनाने की कोशिश करते हैं तो हमें एक इंडिजिनस एरो इंजन को बनाने के लिए लगभग 20 साल का टाइम लग सकता है, यानी कि अगर हम अभी अपने दम पर एक 110 किलोटन क्लास की एरो इंजन को बनाने की कोशिश करेंगे तो उसको बनाने के लिए हमको 20 साल लग सकते हैं। लेकिन अगर वहीं पर हम किसी फॉरेन ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर के साथ कोलैबोरेट करके एक इंजन को बनाने की कोशिश करते हैं तो उसको जल्दी बनाया जा सकता है। और अभी इसी वजह से फ्रांस की सफरान के साथ बातचीत किया जा रहा है और अभी बात लगभग कंफर्म हो चुका है कि डीआरडीओ और सफरान साथ मिलकर एक एरो इंजन को बनाने वाले हैं जो कि 75 किलोटन की ड्राई थ्रस्ट को प्रोड्यूस कर सकता है, साथ ही 110 किलोटन की वेट थ्रस्ट को प्रोड्यूस कर सकता है। और ये इंजन आगे चल के हमारी मैक्सिमम एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल किया जाने वाला है और सेम इंजन को आगे चल के इसके और भी डेरिवेटिव्स को बनाया जा सकता है जिसको हम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट में भी इस्तेमाल कर पाएंगे। अगला अपडेट भारत, china और श्रीलंका की तरफ से है। अब china की तरफ से काफ़ी दिनों से भारत को घेरने की कोशिश किया जा रहा है और सिर्फ लैंड में ही नहीं बल्कि china अभी भारत को अपनी ओवरसीज बेसेस की मदद से चारों तरफ से घेरने की कोशिश कर रहा है ताकि फ्यूचर में अगर कॉन्फ्लिक्ट होता है तो भारत इंडियन ओशन में आने से china को रोक नहीं पाएगा। इसी बीच लगातार ये बात नोटिस किया गया कि जब भी भारत कोई मिसाइल को टेस्ट करने के लिए कोई प्लान करता है तो china की तरफ से उसके बाद अपनी स्पाई वेसल्स को इंडियन ओशन रीजन में किसी ना किसी बहाने से भेज दिया जाता है, जो कि रिसर्च वेसल के नाम पर इंडियन ओशन में आते हैं और china इस तरीके से इंडियन मिसाइल की टेस्टिंग एक्टिविटी को मॉनिटर करने की कोशिश करता है। और हर बार जब china ऐसा करता है तो चाइनीज वेसल हर बार आकर श्रीलंका की कोलंबो पोर्ट पर रुकते हैं, जिस वजह से china फ्रीडम ऑफ नेविगेशन की आड़ पर आसानी से भारत के काफ़ी करीब आ जाता है। और अभी भी china की एक स्पाई शिप जिसका नाम सियांग 6 है, ये भी मलाका स्ट्रेट से होते हुए इंडियन ओशन रीजन में एंटर करने वाली है, जिसके बाद इसको china की तरफ से श्रीलंका की कोलंबो पोर्ट में डॉक करने का फैसला किया गया था। लेकिन मजे की बात तो ये कि अभी इस बार श्रीलंका की तरफ से सीधे तौर पर चाइनीज वेसल को कोलंबो पोर्ट में डॉक करने से इनकार कर दिया गया और ये बात बताया गया कि भारत के साथ श्रीलंका का जो रिलेशन है वो श्रीलंका के लिए काफ़ी मायने रखते हैं और श्रीलंका की जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीड्योर है उसमें भारत के इंटरेस्ट भी काफ़ी मायने रखते हैं, जिस वजह से श्रीलंका की तरफ से भी चाइनीज स्पाई शिप को कोलंबो पोर्ट में डॉक करने से क्लियरेंस देने से मना कर दिया गया है। और ये जो स्टेटमेंट था इसको अभी श्रीलंका की फॉरेन मिनिस्ट्री की तरफ से इशू किया गया है, जो कि एक तरीके से भारत के लिए बहुत ही अच्छा संकेत है। सिर्फ इस बात के लिए नहीं कि इस बार चाइनीज वेसल को कोलंबो पोर्ट पर आने से इनकार कर दिया गया था, बल्कि इस बात के लिए भी क्योंकि श्रीलंका पिछले कई सालों से चाइनीज इन्फ्लुएंस में चलता आ रहा था, जो कि अभी शायद धीरे धीरे वो उससे बाहर आने की कोशिश कर रहा है, जो कि भारत के लिए एक अच्छा संकेत होने वाला है। अगला अपडेट भी आर्टिलरी गन्स की तरफ से है और अभी हम इंडिजिनस आर्टिलरी गन्स के बारे में बात करने वाले हैं। अभी तक इंडिजिनस आर्टिलरी गन्स की एक्सपोर्ट के बारे में बात करें तो अभी तक कल्याणी ग्रुप की तरफ से एटीजीएस को एक्सपोर्ट करने में कामयाबी को हासिल किया जा चुका है। इसके बाद अभी पता चला कि ब्राजील की तरफ से भी अभी भारत से आर्टिलरी गन्स को खरीदने के बारे में सोचा जा रहा है। रिसेंटली भारत में Indo Pacific army chief conference चल रहा था और इसी अवसर पर ब्राजील की आर्मी चीफ जनरल फर्नांडो भी भारत के गश्त पर आए हुए थे और उनकी इस विजिट के दौरान उनको इंडियन मेड एटीजीएस और धनुष जैसे आर्टिलरी गन को दिखाया गया था।
अब इसमें से किस आर्टिलरी गन को वो लोग सिलेक्ट करेंगे तो अभी तक पता नहीं जा रहा है, लेकिन उन्होंने इतना बताया कि वो अभी पहले स्टेज में भारत से 40 आर्टिलरी गन को खरीदने वाले हैं। अब यहाँ पर अगर पॉसिबिलिटीज़ की बात करें तो इसमें एटी जिसके सिलेक्ट होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि डिलीवरी के मामले में धनुष आर्टिलरी गन काफ़ी पीछे है और इस वजह से हो सकता है ब्राज़ील एटी जिसको सिलेक्ट कर सकता है और ऊपर से उसका रेंज भी धनुष के मुकाबले थोड़ा बेहतर ही होने वाला है, लेकिन फ़र्क इतना है कि ये थोड़ा एक्स्ट्रा हैवी भी होने वाला है। ब्राज़ील की तरफ से भी एक फ्रेश आरएफपी को भी इशू किया गया था, जिसमें वो अपनी existing M one one four A one howitzers को रिप्लेस करना चाहते थे और इसी के लिए अभी वो भारत से कोई आर्टिलरी गन को खरीदने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें एटीजीएस के सिलेक्ट होने के सबसे ज़्यादा चांसेस तो नज़र आ रहे हैं, लेकिन इनिशियली 40 गन को खरीदने के बाद ब्राज़ील की तरफ से हिंट दिया गया कि वो आगे चल के भी इसकी फॉलोन ऑर्डर को कर सकते हैं। अगला अपडेट agni-5 missile की तरफ से है। कुछ दिन पहले मैंने आप सभी को बताया था कि अभी डीआरडीओ की तरफ से agni-5 missile की मार्क टू वेरिएंट को टेस्ट करने की प्लानिंग किया जा रहा है। हालांकि अभी तक इसके बारे में कोई भी डिटेल पब्लिक नहीं किया गया था, तो इसके बारे में कोई ज़्यादा जानकारी भी अवेलेबल नहीं था। लेकिन recently rear admiral Sanjay Mishra ji को डीआरडीओ की तरफ से उनकी मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम में सहयोग करने के लिए सम्मानित किया गया था और इसी अवसर पर उनको एक मोमेंटो को दिया गया था, प्रेजेंट किया गया था, जिसमें अग्नि सीरीज की सभी मिसाइल मौजूद थे। और सबसे बड़ी बात यह थी कि इस मिसाइल की सीरीज में अग्नि सीरीज की मिसाइल के साथ एक नए मिसाइल को भी देखा गया था, जिसको अभी agni-5 MkII वेरिएंट कहा जा रहा है। फिलहाल ये agni-5 missile का एक अपडेटेड वेरिएंट हो सकता है, जिसमें नए कंपोजिट मेटल का इस्तेमाल करने की वजह से इसका वजन काफ़ी हद तक रिड्यूस हो चुका है और अभी इसका वेट करीब 20% के आसपास रिड्यूस होने की बात की गई है और इसी वजह से इसकी पेलोड कैरिंग कैपेसिटी अभी काफ़ी हद तक इंक्रीज हो चुका है और साथ ही इसका रेंज भी काफ़ी बेहतर होने वाला है। एक एस्टिमेशन के मुताबिक ये फुल पेलोड के साथ यानी कि करीब 1.1 टन की न्यूक्लियर पेलोड के साथ लगभग 7000 किलोमीटर तक स्ट्राइक कर सकता है और लाइटर पेलोड के साथ 9000 किलोमीटर तक भी स्ट्राइक कर सकता है। और अगर ये बात सच है तो हम china की ऑलमोस्ट किसी भी सिटी में जाकर स्ट्राइक कर सकते हैं। और साथ ही इससे पहले भी जब अग्नि 6 की बात चल रहा था तो उसका भी जो ऑफिशियल रेंज था उसको 6000 किलोमीटर के आसपास बताया जा रहा था। लेकिन अभी agni-5 की मार्क टू वेरिएंट आने के बाद अग्नि 6 के बारे में थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है कि अगर इसको डीआरडीओ डेवलप करने वाले तो इसका रेंज कितना होने वाला है। अगला अपडेट indian army की तरफ से आयोजित किए जाने वाले एक एक्सपो को लेके, जिसको अभी गुवाहाटी की मनीरा दीवान ट्रेड सेंटर में आयोजित किया जाएगा। इसको अभी 10 और 11 अक्टूबर को आयोजित किया जाएगा। वैसे तो इसमें काफ़ी सारे सिस्टम्स को डिस्प्ले किया जा सकता है जिसके बारे में आगे चल के पता चलने वाली है, लेकिन इसमें जो सबसे खास बात होने वाली है वो ए आई पावर स्नाइपर्स होने वाले हैं। और इसको indian army की गजराज कोर की तरफ से स्पेशली मॉडिफाई किया गया है, जिसमें ड्रैगन ऑफ स्नाइपर राइफल को डिस्प्ले किया जाएगा। हालांकि ड्रैगन ऑफ स्नाइपर्स की बात करें तो काफ़ी हद तक आउटडेटेड हो चुके हैं और इसको आउटडेटेड माना जाता है क्योंकि यह रेंज और एक्यूरेसी के मामले में मॉडर्न स्नाइपर्स के मुकाबले काफ़ी पीछे चलते हैं और साथ ही स्मॉलर कैलिबर के एमुनिशन को भी फायर करते हैं, तो इसकी इफेक्टिवनेस वक्त के साथ साथ थोड़ा थोड़ा कम होता गया है।
और इसकी ओल्डर डिज़ाइन की वजह से इसमें मॉडर्न स्टैंडर्ड के अपग्रेड्स को भी करने में दिक्कत आता है। लेकिन अभी indian army की गजराज कोर की तरफ से ड्रैगन ऑफ स्नाइपर राइफल को अभी एक तरीके से मॉडर्न सेंसर्स और इक्विपमेंट के साथ मॉडिफाई कर दिया गया है, जिसमें अभी इसको एआई की मदद से ऑपरेट किया जा सकता है, जो कि स्नाइपर राइफल को ऑपरेट करने के सेगमेंट में अभी एक बहुत ही बड़ी माइलस्टोन माना जा सकता है। इन राइफल्स को नाइनटीन सेवेंटीज के दौर में खरीदना शुरू किया गया था और अभी ये सबसे ज़्यादा मात्रा में स्नाइपर राइफल की कैटेगरी में indian army में मौजूद है, लेकिन अभी इनको आउटडेटेड माना जा रहा है और इनको रिप्लेस करने के बारे में सोचा जा रहा है। पर अभी तक इन राइफल्स की जो सर्विस लाइफ है वो काफ़ी ज़्यादा बचा हुआ है। बस इनकी लिमिटेड रेंज और नॉन नाइट कैपेबिलिटी की वजह से इनको अभी रिप्लेस करने के बारे में सोचा जा रहा था। पर अभी गजराज कोर की तरफ से इन राइफल्स को कम्प्लीटली रिटायर करने के बदले इनको एआई स्नाइपर्स में कन्वर्ट करने का फैसला किया जा रहा है, जिससे इनको बॉर्डर में डिप्लॉय करने के बाद ही ऑटोमेटिकली दुश्मन को लॉन्ग रेंज में टारगेट कर सकते हैं, जिससे हमें स्नाइपिंग मिशन में दुश्मन को हराने में काफ़ी आसानी होने वाली है। क्योंकि नॉर्मली स्नाइपर्स को हमेशा दुश्मन की स्नाइपर से खतरा होता है, लेकिन इसमें एआई इन्वॉल्व होने की वजह से ये अपने आप ही दुश्मन को टारगेट कर पाएगा और अगर इसको दुश्मन मारता भी है तो तब भी हमको कोई कैजुअलिटी नहीं होने वाली है। अगला अपडेट पी एट आई एयरक्राफ्ट की तरफ से है। आप सभी जानते हैं कि पी एट आई एयरक्राफ्ट हालांकि इंडियन नेवी के एयरक्राफ्ट है, लेकिन जब china के साथ हमारा फेसअप हुआ था तो इसको मैपिंग के लिए लद्दाख जैसे रीजन में भी डिप्लॉय किया गया था और इसमें मौजूद हाईटेक सेंसर्स की मदद से लद्दाख रीजन को मैप किया गया था और दुश्मन की पोजीशन के बारे में सर्वेलेंस वगैरह किया गया था। इसके अलावा अभी इंडियन नेवी अपनी मैरीटाइम सर्वेलेंस के लिए और एंटी सबमरीन ऑपरेशन के लिए इनको इस्तेमाल कर रही है, क्योंकि इस एयरक्राफ्ट में मौजूद एडवांस रडार और मैरीटाइम सेंसर की वजह से इसको आसानी से दुश्मन की सबमरीन को डिटेक्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है और ये आसानी से दुश्मन की सबमरीन का पता लगा सकता है। लेकिन सिर्फ दुश्मन की सबमरीन का पता लगाने के अलावा भी ये दुश्मन की सबमरीन को डिस्ट्रॉय करने की क्षमता रखता है और इसमें टॉर्पीडो या फिर एंटीशिप मिसाइल को भी इंटीग्रेट किया जा सकता है। लेकिन अभी तक इसमें कोई भी खास मिसाइल और टॉर्पीडो को इंटीग्रेट नहीं किया गया था, तो अभी इसमें फायर पावर को भी ऐड करने की कोशिश किया जा रहा है। और अभी इंडियन नेवी की पी एट आई एयरक्राफ्ट्स को मिसाइल्स और टॉर्पीडोज को भी कैरी करने के लिए मॉडिफाई करने का फैसला किया जा रहा है, जिसके बाद दुश्मन की सबमरीन्स को डिटेक्ट करने के साथ साथ उनको डिस्ट्रॉय करने की क्षमता भी रखने वाला है। अभी के लिए सिर्फ दुश्मन की सबमरीन को डिटेक्ट कर सकता है, जिसके बाद इसको हमारी शिप्स और सबमरीन के साथ वही डाटा शेयर कर सकता है, लेकिन उनको अकेले न्यूट्रलाइज नहीं कर सकता है। लेकिन अपग्रेड होने के बाद हमारे पी एट आई एयरक्राफ्ट आसानी से दुश्मन की सबमरीन को डिटेक्ट करने के साथ साथ उसको डिस्ट्रॉय भी कर पाएंगे। अगला अपडेट भारत और यूनाइटेड स्टेट की तरफ से है। भारत और यूएस की बात करें तो हर साल भारत और यूएस के बीच और यूएस की आर्मी के बीच एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज को कंडक्ट किया जाता है, जिसका नाम एक्सरसाइज युद्ध अभ्यास है। और एक प्रॉपर मिलिट्री एक्सरसाइज है जहां पर रियल वर्ल्ड कंडीशन के हिसाब से वॉर ड्रिल्स को कंडक्ट किया जाता है।
और इसे अल्टरनेट बेसिस पर हर साल भारत और यूनाइटेड स्टेट की तरफ से होस्ट किया जाता है। इस बार की बात करें तो इस बार इसको यूनाइटेड स्टेट की तरफ से होस्ट किया जा रहा है और इस बार इसको यूएस की तरफ से अपनी अलास्का में मौजूद फोर्ट वेनराइट में कंडक्ट किया जा रहा है। इसमें इस बार खास करके हाई एल्टीट्यूड और कोल्ड वेदर कंडीशन वॉरफेयर के साथ साथ काउंटर यूएवी ड्रिल्स को कंडक्ट करने का प्लान किया जा रहा है, क्योंकि रिसेंटली ड्रोन्स एक बहुत ही खतरनाक वेपन साबित हो चुके हैं और इनकी वजह से इन्फेंट्री यूनिट्स को सबसे ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। इस वजह से अभी यूएस आर्मी और indian army की तरफ से रियल वर्ल्ड कंडीशन में किस तरीके से काउंटर यूएवी ऑपरेशन को लॉन्च किया जा सकता है उसके बारे में जॉइंट ऑपरेशन और जॉइंट ड्रिल्स को करने का फैसला किया जा रहा है। इसके अलावा दोनों आर्मी की तरफ से आपस में प्रोफेशनल इंटरेक्शन को भी किया जा रहा है, जिसमें एक दूसरे के साथ अपनी एक्सपर्टीज को भी शेयर करने वाले हैं। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।